और इधर छठी JPSC नियुक्ति मामले में सुनवाई हाईकोर्ट के डबल बेंच में की गई है। कोर्ट ने एकल पीठ के आदेश को बरकरार रखते हुए छठी JPSC के रिजल्ट को खारिज कर दिया है, जिसके बाद 326 सफल अभ्यर्थियों को बड़ा झटका लगा है। बता दें कि JPSC के द्वारा 326 लोगों की नियुक्ति रद्द कर दी गई है, जिसके बाद ये लोग राज्य के विभिन्न जिलों में अपनी सेवाएं दे रहे हैं। सिंगल बेंच के आदेश को गलत बताते हुए प्रार्थी शिशिर तिग्गा समेत अन्य याचिकाकर्ताओं ने याचिका में आदेश को निरस्त करने की गुहार लगाई। इसके साथ साथ आपको बताएं कि अजय लाल हमारे साथ जुड़े हुए हैं। इस खबर पर विशेष जानकारी के लिए हमारे साथ अजय लाल हैं। अजय लाल, क्या कुछ जानकारी है विशेष इस पर आप हमारे दर्शकों को बताएं।
देखिए आकाश, बिना वक्त गवाए इस वक्त हमारे साथ राज्य के महाधिवक्ता राजीव कुमार है। मैं सीधे उनको जोड़ रहा हूं। राज्य की साढ़े तीन करोड़ जनता इनके माध्यम से जानेगी कि छठी JPSC के मामले में क्या कुछ हुआ और इसका असर क्या होगा। सर, राज्य की जनता आपको देख रही है, क्या कुछ हुआ छठी JPSC के मामले में?
छठी JPSC का जो जजमेंट आया था लर्नेड सिंगल जज का, उसको उस, उस जजमेंट के विरुद्ध सरकार ने एलपीए नहीं दायर करने का निर्णय लिया था, तो हम लोगों ने उसको राज्य सरकार की तरफ से उसको चुनौती नहीं दी थी। हम लोग ने का विचार यही था कि जो ऑनरेबल सिंगल जज का जो जजमेंट है उसको हम लोग कंप्लायंस करेंगे। तो उसी सरकार का जो ये निर्णय था ये सही साबित हुआ है आज, और जो एकलपीठ का आदेश को अगर बरकरार रखा गया तो हम लोग उससे कंप्लायंस करेंगे। और ये जो पूर्व से जो चली आ रही है, इतनी, इतना पूर्व 2016 से ये प्रक्रिया चल रहा है इसका छठा JPSC का, इसको हम लोग पूर्ण रूप देते हुए इसको फाइनल क्लोज करना चाहते हैं जल्दी से जल्दी। सरकार चाहती है कि जो भी नियुक्ति है जिस लोगों का भी है वो जल्द से जल्द हो करके और सबका पोस्टिंग हो जाए।
सर, आप लोग तो डबल बेंच में भी नहीं गए थे, फिर ये डबल बेंच में मामला गया कैसे? सिंगल बेंच के आदेश को आप लोग पालन, थोड़ी देर बेशक हो रही थी, लेकिन आप लोग तो सिंगल बेंच के आदेश का पालन करने ही वाले थे।
तो सिंगल बेंच के आदेश को हम लोगों ने पालन करने का निर्णय लिया था, इसलिए हम लोगों ने अपील नहीं करने का भी निर्णय लिया था। तो इसमें ऑनरेबल सिंगल जज का जो आदेश था कि कुछ जो एक जो लैंग्वेज पेपर है, जो क्वालिफाइंग मार्क्स है उसको मेरिट में, टोटल मेरिट में नहीं जोड़ने के लिए, तो एक रिवाइज लिस्ट पब्लिश होगा जो कंप्लायंस होगा जजमेंट का, और उस कंप्लायंस के बेसिस में जो रिवाइज लिस्ट पब्लिश होगा उसमें जो, जो लोग जो चयनित रहेंगे उनको उन्हीं के ऊपर फिर अपॉइंटमेंट प्रोसेस उनका शुरू होगा। फिर उसमें कुछ लोग रह जाएंगे, कुछ लोग हो सकता है कि नए लोग भी आए।
सर, वही सवाल फिर से कह रहे हैं कि ये डबल बेंच और सिंगल बेंच के क्या प्रार्थी याचिकाकर्ता खुद गए थे डबल बेंच में, या फिर कहीं कुछ लगा कि आप निर्णय को इम्प्लीमेंट करने में कुछ देर हो रही थी इसलिए वो लोग गए थे?
नहीं, तो जो, जो ऑनरेबल सिंगल जज का जजमेंट से जो लोग अफेक्ट हो रहे थे, मान लीजिए अगर लिस्ट रिवाइज होगा तो कुछ लोग जो चयनित हैं वो बाहर हो जाएंगे, उन लोगों की तरफ से अपील दायर किया गया था।
अपील तो सरकार ने नहीं किया, JPSC ने भी अपना अपील, अपील जो है वापस ले लिया था। तो जो उससे क्षुब्ध थे, जो इनको अफेक्ट कर रहा था, कुछ लोग थे, उनकी संख्या ज़्यादा नहीं है, वही लोग अपील में गए थे।
अब इसका असर क्या होगा सर?
रिवाइज लिस्ट होगा, JPSC अब उस ऑनरेबल सिंगल जज के कंप्लायंस में एक रिवाइज लिस्ट पब्लिश करेगा, नई सूची तैयार होगी, मेरिट लिस्ट के आधार पर फिर नया मेरिट लिस्ट बनेगा, उसके बाद वो लिस्ट हम लोग पब्लिश करेंगे।
तो सर ये आशंका भी आ गई है कि जो लोग काम कर रहे थे उसमें कुछ लोग बाहर भी हो सकते हैं संभवतः।
हो सकते हैं, वो तो रिवाइज लिस्ट पे निर्भर करता है। JPSC का ये क्षेत्राधिकार है, जो जजमेंट जो है ऑनरेबल सिंगल जज का, उसका कंप्लायंस कैसे होगा, उसके बेसिस पे मेरिट लिस्ट को रिवाइज किया जाएगा।
सर तो क्या माननीय हाईकोर्ट ने जो आज आदेश में कहा है जो लोग बाहर होंगे, क्योंकि वो वेतन भी पा रहे थे, कई प्रकार के फैसले भी लिए थे, तो क्या वो सब भी प्रभावी होगा, कोई इफेक्ट पड़ेगा इस पर?
उस मेरिट लिस्ट के फाइनल, जो फाइनल मेरिट लिस्ट आएगा उसके उपरांत ही ये निर्णय होगा।
जी। तो सर कब तक?
तो वो प्रक्रिया जल्दी से जल्दी पूर्ण करेंगे और JPSC के ऊपर निर्भर करता है कि कुछ लोगों का जैसे अगर कुछ अगर इंटरव्यू लेना हो तो इंटरव्यू लेकर के जो छूटे हुए हैं या कुछ जोड़ करके उस लिस्ट के हिसाब से फिर फाइनल लिस्ट टैबलेट होगा।
आकाश, ये महाधिवक्ता थे राजीव कुमार, साफ शब्दों में कह रहे थे कि सिंगल बेंच का जो आदेश था उसको सरकार पालन कर रही थी, लेकिन कुछ लोग डबल बेंच में चले गए थे। बावजूद इसके अब जो कि आदेश आया है JPSC पर निर्भर करता है कि वो नई सूची कब तक जारी करेगा। सर क्या JPSC को कुछ सलाह भी देना चाहेंगे आप कि जल्दी से जल्दी इस मामले का पटाक्षेप हो जाए?
मैं JPSC का सलाहकार नहीं हूँ और JPSC एक स्वायत्त और कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, वो काफ़ी कॉम्पिटेंट बॉडी है।
सर।
वो अब जल्दी से जल्दी उसका जो ऑनरेबल सिंगल जज का जो जजमेंट है उसको समीक्षा करते हुए उसका कंप्लायंस के ऊपर निर्णय लेगा और जल्दी आवश्यक कार्रवाई जल्दी से जल्द की जाएगी।
तो सर इस मामले का पटाक्षेप समझा जाए?
हमारे स्तर से तो लगता है,
हाँ, इस मामले का पटाक्षेप हो गया।
हमारे सम, समझ से तो अब जब डबल बेंच का जजमेंट है, अगर सबको मान्य है तो हमारे हमारे स्तर से तो पटाक्षेप ही है कि हमने अपील भी नहीं किया था।
जी सर, चौदह में जो बीपीएससी JPSC चला उस पर कुछ बोलना चाहेंगे क्या? कुछ लोग मेरिट लिस्ट से जो बाहर हुए हैं उस पर भी वो लोग कोर्ट जा रहे हैं।
वो उनका निर्णय है, लेकिन जो सही निर्णय है JPSC ने जो अपना रिवाइज, हम लोगों ने जो हमें लगा कि उस लिस्ट को थोड़ा रिवाइज करने की आवश्यकता है तो JPSC को ऐसा लगा और JPSC ने अपना रिवाइज लिस्ट पब्लिश किया है, पीटी का नया रिजल्ट जारी किया है। तो उसमें कुछ लोग ज़रूर आवश्यक रूप से कुछ लोग उससे अगर बाहर हैं लिस्ट से, लेकिन जो लिस्ट जो सही है वो सही है।
बिल्कुल आकाश, महाधिवक्ता राजीव कुमार को राज्य की जनता सुन रही थी, साफ शब्दों में कह रहे थे कि छठी JPSC के मामले का अब पटाक्षेप समझा जाना चाहिए। आकाश।
जाहिर तौर पर अजय, और जिस तरीके से महाधिवक्ता राजीव रंजन ने अपनी बात कही है, पूरे राज्य की जनता इस बात को सुन रही थी और खास तौर पर JPSC के जिन लोग जो तैयारी करते हैं, जो अभ्यर्थी हैं, वो लगातार इस चीज को सुन रहे थे, समझने की कोशिश कर रहे थे कि फैसला क्या हो सकता है। और आज फैसला आया है जिससे 326 अभ्यर्थी जो थे, जो सेवाएं दे रहे थे, अब उनकी नियुक्ति को रद्द कर दिया गया। बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए अंजनी।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें bell icon. News 11 Bharat, सच है तो दिखेगा।